रूस और यूक्रेन के बीचल रहे युद को देखते वे भारत भी अपनी रक्षा और सेनने कोशल में कोई कसर नहीं छोड़ना चाता। वश्चिम सीमा पर आर्मी ने बेहत सक्तिशाली हतियारों से प्राकर्म दिखाया। भारत अब सेना को ऐसे सक्तिशाली हतियार दे रहा है जिससे की चीन भी हैरान है। भारते सेना को जल्द ही नए टैंक मिलने वाले हैं। चेन नई में मुझूद हैवी वाइकल फैक्टरी जल्द ही अठारा अरजुन एम के वन ए टैंक देने वाली है। इस टैंक में कम्प्यूटर कंट्रोल्ड फायर कंट्रोल सिस्टम हैं। जो दिन होया रात हो इस टैंक से टारगेट पर स्टिक निशाना लगाना असान होगा। सारे टैंक मिलने में तीन साल ओर लगेंगे। नया अरजुन टैंक अपने पुराने वर्जन से जादा बहतर आदूनी खतरना को और मारक है। इसमें आटोमेटिक टारगेट टैकर लगा होगा ताकि टारगेट को ट्रैक करना आसान हो जाए। इस टैक का वजन 68 टन हैं और इसमें चार क्रू बैठते हैं। इस टैंक का इंजन 1400 होर्सपुल की तागत देता है और इसकी उचाई 9.2 फीट है। इस टैंक के उपर एक 12.7 मिलीमीटर की NSV मशीन गन होती है। और साथ में MAG 7.62 TK 715 कोई किश्यल मशीन गन होती है। इसका ग्राउंड किलियर लेस 1.6 फीट है। भारत दुनिया को दिखाना चाहता है कि हम किसी से कम नहीं है।